हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे और मस्त होंगे। तो स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel science study में। आज हम लोग फिर से एक अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन के साथ अपने इस प्यारे से चैनल पर उपस्थित हैं। तो थंबनेल से आप लोग को तो पता हो ही गया होगा कि किस टॉपिक के विषय में आज हम लोग डिस्कशन करेंगे। ये जो मैं टॉपिक आज लेकर के आया हुआ हूँ, ये जो है कक्षा बारह रसायन विज्ञान का जो अध्याय जैविक अणु है उसका ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्योंकि ये जो है प्रीवियस ईयर के अगर बोर्ड एग्जाम की बात करें तो उसमें जो ये है हमेशा से ये क्वेश्चन जो है पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन के बारे में आज हम लोग जो है डिस्कस करेंगे कि क्या होता है, कैसे होता है। तो आइए हम लोग देखते हैं कि वो कौन सा टॉपिक है जो इतना महत्वपूर्ण है बोर्ड के एग्जाम के लिए। तो वो जो टॉपिक है ये जो है हर वर्ष जो है किसी न किसी बोर्ड के एग्जाम में जो है पूछ लेता है कि ग्लूकोज जब फेहलिंग विलयन के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या प्राप्त होता है, या ग्लूकोज जो है टालेन अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या प्राप्त होता है। ये जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो आइए हम लोग देखते हैं कि ग्लूकोज जो होता है वो टालेन अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया करता है तब क्या देता है, और ग्लूकोज जो है फेहलिंग विलयन के साथ अभिक्रिया करता है तब क्या देता है। ठीक है, तो आइए हम लोग देखते हैं। सबसे पहले जो है मैंने यहाँ पे क्वेश्चन ही लिखा हुआ है कि ग्लूकोज की क्रिया टालेन अभिकर्मक से कराने पर क्या प्राप्त होता है, और दूसरा मैंने लिखा हुआ ग्लूकोज की क्रिया जो है फेहलिंग विलयन, ठीक है, से कराते हैं तो क्या प्राप्त होता है। तो सबसे पहले हम लोग जो है ग्लूकोज का फार्मूला लिख लेते हैं। ग्लूकोज का फार्मूला होता है C H O C H O H four time और यहाँ पे C H two O H, ये हमारा होता है ग्लूकोज। ठीक है, तो ग्लूकोज की क्रिया जब हम टालेन अभिकर्मक से कराते हैं, और टालेन अभिकर्मक का सूत्र क्या होता है ए जी टू ओ, जिसको हम लोग क्या कहते हैं सिल्वर ऑक्साइड, या इसी को हम लोग जो है टॉलेन अभिकर्मक भी कहते हैं। ठीक है, तो जब ये ग्लूकोज जब टॉलेन अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया करता है तो हम लोग को रजत दर्पण के अवक्षेप देते हैं और साथ में हम लोग को एक अम्ल प्राप्त होता है। वो अम्ल हम लोग का होता है ग्लूकोनिक अम्ल। यहाँ से क्या होता है, ये जो सिल्वर ऑक्साइड का ये जो ऑक्सीजन है ये जाकर के यहाँ पे जो है ये जो एल्डिहाइड समूह है, एल्डिहाइड समूह के कार्बोनिल समूह से जुड़ करके जो ये है ये कार्बोक्सिलिक अम्ल में कन्वर्ट हो जाता है। बाकी नीचे का जो हम लोग का जैसे है उसी तरीके से उतर जाता है। तो ये जो हमारा नया कंपाउंड बना है इसको हम लोग कहते हैं ग्लूकोनिक अम्ल, और साथ में हम लोग को जो है यहाँ पे टू ए जी मिलते हैं। ये हम लोग का होता है रजत दर्पण, ठीक है। तो सिंपल सा हम लोग को ये मालूम होना चाहिए या कह सकते हैं कि ग्लूकोज जब टालेन अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया करता है तो हम लोग को क्या देता है, एक तो हम लोग को ग्लूकोनिक अम्ल देता है और साथ में हम लोग को क्या देता है, रजत दर्पण देता है, ठीक है। इसी तरीके से अगर फेहलिंग विलयन की अगर हम लोग बात कर लें तो फेहलिंग विलयन में क्या होता है, ग्लूकोज हमारा जो है सेम यही फार्मूला हम लोग का है, C H O C H O H four time C H two O H. अब यहाँ पे जो है फेहलिंग विलयन की अगर बात कर लें तो फेहलिंग विलयन का फार्मूला होता है सी यू ओ। यहाँ पे हम लोग जो है ये जो कॉपर ऑक्साइड इसको कहते हैं, इसी को हम लोग फेहलिंग विलयन कहते हैं, ठीक है। तो जब ये अभिक्रिया करता है तो सेम यही हम लोग का ग्लूकोनिक अम्ल का कह सकते हैं फॉर्मेशन करता है और साथ में हम लोग को जो है क्यूप्रस ऑक्साइड का जो है लाल अवक्षेप देता है। तो हम लोग यहाँ पे जो है कॉपर ऑक्साइड के दो अणु ले लेते हैं तो हम लोग को एक तो यही प्रोडक्ट मिलेगा C double O H C H O H four time C H two O H, ये हम लोग का ग्लूकोनिक अम्ल होगा। और इसके साथ में हम लोग को जो है यहाँ पे हम लोग को मिलता है सी यू टू ओ, जिसको हम लोग क्यूप्रस ऑक्साइड कहते हैं। और ये क्यूप्रस ऑक्साइड जो होता है ये हम लोग का अवक्षेप के रूप में होता है और ये लाल अवक्षेप देता है, ठीक है। और ये हम लोग का सफेद अवक्षेप देता है, ठीक है। तो सिंपल सा ये है कि ग्लूकोज जब टालेन अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया करता है तो रजत दर्पण देता है और साथ में क्या देता है, ग्लूकोनिक अम्ल। और अगर यहीं पे बात करें ग्लूकोज अगर फेहलिंग विलयन के साथ अभिक्रिया करता है तो एक तो ग्लूकोनिक अम्ल देता है और साथ में हम लोग को क्या देता है, क्यूप्रस ऑक्साइड का लाल अवक्षेप हम लोग को देता है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन था ये बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो इसको आप लोग जो है बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि ये जो है बोर्ड के एग्जाम में हर वर्ष जो है किसी न किसी सेट में जरूर पूछ लेता है। तो इसको आप लोग बहुत अच्छे से तैयार करिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा, क्योंकि आप लोगों के साथ साथ उन लोगों का भी भला हो जाए। वीडियो अगर अच्छी लगेगी तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ऐसे ही छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट टॉपिक को देखने के लिए अपने प्यारे से चैनल पे आते रहिएगा।